वेलकम टू स्पोर्ट सरीना गाईज आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपोटेंट होने वाला है आज मैं कुछ ऐसी फणी चीज दिखाऊंगा आपको जिससे आपका दिल खुस हो जाएगा तो वाय यह है कि संद्राइजस हैदराबाद को चेनने सुपर किंग्स के हाथों बुद्द बार को खेले गए आईपियल मुकाबले में साथ मिकिट से हार का सामना करना पड़ा भहिया इस मैच में संद्राइजस हैदराबाद की हार के लिए उसके कप्तान डेविड बॉर्नर को जिम्मिदा ठहराये जा रहा है ये बिलकुल बात सही भी है बता दें कि टीटो एंटी क्रिकेट के लिहाज से संद्राइजस हैदराबाद के कप्तान डेविड बॉर्नर ने इस मैच में बहुत धीमी पारी खेली और उन्होंने 55 गेंदों पर मात्र संताबन रन मनाए डेविड बॉर्नर को धीमी पारी के लिए ट्विटर पर जम कर ट्रोल किया रहा है फेंस ने डेविड बॉर्नर को लेकर काफी मिम्स बनाए है वो सारे मिम्स मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कर लूँ कि आप वीडियो पूरा देखिएगा और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आप स्पोर्स से जुड़ी इंट्रेस्टिंग खबरें सबसे पहले जान सके तो भाईया एक एक करके ये मिम्स पर नज़े डालिए जो कि डेविड बॉर्नर के लिए बनाए गए है हुआ है प्राइब में और है कर दो कि व्बता है प्राइब झाल अप्राइब लिकी काईज चेनरी सुपरकेंज के खिलाफ संदाईजस हैदराबाद की हार के बाद कप्तान डेविड वॉर्नर ने जिम्मेदारी लेते हुए यह सुविकार कर लिया है कि उन्होंने काफी दीमी बल्लेवाजी की वॉर्नर ने कहा मैंने जिस तरह की बल्लेवाजी की उससे मैं पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ मैंने धिमी बल्लेवाजी की है बता दें कि चेनरी सुपर किंग्स ने रितुराज गायकवाड और फाफ्ट प्लेसेस के अर्धस्ता को दोने को बीच सत्किय पारी के दम पर संराइजे सहदराबाद को साथ बिकेट सेहरा दिया था जेनरी सुपर किंग्स लगा था पांच में जीत के साथ पॉइंट स्टेबल में टॉप पर पहुँच गई है तो गाइज ये तो थे डेविट बॉर्नर के खिलाब बने मीम आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा फिलाल के लिए इतना ही for more videos stay connected